Hello student, this video is for class seven subject Hindi language chapter number seventeen वाक्य। वाक्य को इंग्लिश में हम बोलते हैं द सेंटेंस ठीक है? तो आज हम वाक्य पढ़ेंगे। एक विचार को पूर्णतः से प्रकट करने वाला शब्द समूह वाक्य कहलाता है। एक विचार को पूर्णतः से प्रकट करने वाला समूह शब्द कहलाता, वाक्य कहलाता है। वाक्य के घटक, वाक्य के अवयव, जिन अवयवों को मिलाकर वाक्य की रचना होती है, जिन अवयवों को मिलाकर वाक्य की रचना होती है उन्हें वाक्य के घटक या अंग कहते हैं, ठीक है? वाक्य के अंग या घटक कहते हैं। वाक्य के अनिवार्य रूप से दो घटक होते हैं, उद्देश्य और विधेय। कितने होते हैं? दो घटक होते हैं, उद्देश्य और विधेय। अब उद्देश्य क्या होता है? वाक्य के, वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाए, वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाए वो उद्देश्य कहलाता है। वह वाक्य का कर्ता होता है। वो क्या होता है? वाक्य का कर्ता होता है। उसके लिए प्रयुक्त विशेषण भी उद्देश्य के अंतर्गत आते हैं। जैसे तरुण आज विद्यालय नहीं गया, तरुण आज विद्यालय नहीं गया, उसका भाई कल से बीमार है। तो इस वाक्य में क्या है? इन वाक्यों में तरुण और उसका भाई वाक्य के उद्देश्य है। क्या है? वाक्य के उद्देश्य है। अब विधेय, वाक्य में उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाए, जो उद्देश्य के बारे में कहा जा रहा है तो वो क्या कहलाता है? विधेय कहलाता है। जैसे ऊपर के वाक्य में दिया था आज विद्यालय नहीं गया, आज विद्यालय नहीं गया, तो वो क्या हो गया? कल से बीमार है, वो आप अंश क्या हो गया? विधेय हो गया, ठीक है? वो क्या हो जाएगा? विधेय हो गया। तो उद्देश्य और विधेय के योग से ही वाक्य पूर्ण होता है। उद्देश्य और विधेय से के जोड़ से ही, उनके मिलने से ही वाक्य पूरा होता है, ठीक है? वाक्यों के भेद, वाक्यों के दो दृष्टियों से भेद किए जाते हैं, एक अर्थ की दृष्टि से और दूसरा रचना की दृष्टि से। दो भेद हैं इनके, अर्थ की दृष्टि से और रचना की दृष्टि से। अब अर्थ की दृष्टि से वाक्य के कितने भेद हैं? वाक्य के आठ भेद हैं अर्थ की दृष्टि से। विधान वाचक वाक्य, निषेधात्मक वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य, विस्मयादि बोधक वाक्य, आज्ञावाचक वाक्य, इच्छावाचक वाक्य और संदेहवाचक वाक्य, संकेतवाचक वाक्य। अब नंबर क देखिए, नंबर एक विधानवाचक वाक्य। अब इसमें क्या होता है? जिन वाक्यों से किसी क्रिया के करने या होने की, जिन वाक्यों से किसी क्रिया के करने या होने की सामान्य सूचना मिलती है उन्हें विधानवाचक वाक्य कहते हैं, ठीक है, या कहा जाता है। जैसे पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। स्वास्थ्य व्यक्ति की, स्वस्थ व्यक्ति की सबसे बड़ी, स्वास्थ्य क्या है? व्यक्ति की सबसे बड़ी पूंजी है स्वास्थ्य, ठीक है, हेल्थ। अब दूसरा देखिए, निषेध, निषेधवाचक वाक्य। जिन वाक्यों से किसी कार्य के करने या होने का बोध हो, निषेध होने का बोध हो, उन्हें निषेधवाचक वाक्य, वाक्य कहा जाता है। जिन वाक्यों से किसी कार्य के करने या होने का ना मतलब करने या होने का निषेध यानी कि ना होने का बोध हो, उन्हें निषेधवाचक वाक्य कहा जाता है। वह आज नहीं पढ़ेगा तो ये निषेधवाचक हो गया, ठीक है। अध्यापक जी आज विद्यालय नहीं आए।
अब है प्रश्नवाचक वाक्य। जिन वाक्यों में प्रश्न किया जाए या किसी से कोई बात पूछी जाए, उन्हें प्रश्नवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे, क्या तुम मेरे साथ मेला देखने चलोगे? क्या आप दूध पीते हैं? तो ये क्या हो गया? प्रश्नवाचक वाक्य हो गए। अब है विस्मयादिबोधक वाक्य। जिन वाक्यों में विस्मय यानी कि आश्चर्य, हर्ष, उल्लास, शोक, दुख, घृणा, तिरस्कार आदि मनोभावों का बोध हो, जिन वाक्यों में आश्चर्य, उल्लास, दुख, तिरस्कार आदि मनोभावों का बोध हो, उन्हें विस्मयादिबोधक वाक्य कहा जाता है। जैसे, अरे, इतनी ऊँची इमारत, हाय, मैं लुट गया, छी, कितनी बदबू है। तो ये शब्द किसके हो गए? विस्मयादिबोधक वाक्य के, ठीक है? आज्ञावाचक वाक्य। जिन वाक्यों से आज्ञा, निर्देश, प्रार्थना या विनय आदि का भाव प्रकट होता है, उन्हें आज्ञावाचक वाक्य कहा जाता है। जिन वाक्यों से आज्ञा, निर्देश, प्रार्थना या विनय आदि का भाव प्रकट होता है, उन्हें आज्ञावाचक वाक्य कहा जाता है। जैसे अभी यहाँ से बाहर चले जाओ तो यहाँ क्या हो रहा है? बोल रहे हैं ना, आगे दे रहे हैं। अगला देखो, कृपया मेरी सहायता करें। तो यहाँ पे विनय हो रहा है, ठीक है? बच्चों अपना काम करो। तो ये क्या कर रहे हैं? निर्देश दे रहे हैं। तो ये क्या हो गया आपका? आज्ञावाचक वाक्य। मतलब जिन वाक्यों में आज्ञा दे रहे हैं, निर्देश हो, हो रहा है प्रार्थना की जाती है या विनय हो रहा है, वो क्या कहलाते हैं? आज्ञावाचक वाक्य कहलाते हैं। अब है इच्छावाचक वाक्य। जिन वाक्यों में वक्ता की इच्छा, आशा या आशीर्वाद आदि का भाव व्यक्त हो, उन्हें इच्छावाचक वाक्य कहा जाता है। ठीक है? जैसे आपकी यात्रा शुभ हो, ईश्वर आपको दीर्घायु करे। संदेहवाचक वाक्य। जिन वाक्यों में कार्य के होने में संदेह या संभावना की भावना प्रकट हो, जिन वाक्यों में कार्य के होने में संदेह या संभावना की भावना प्रकट हो, उन्हें संदेहवाचक वाक्य कहा जाता है। जैसे शायद आज वर्षा हो, संभवतः वह आज आए। ठीक नेक्स्ट है संकेतवाचक वाक्य। संकेतवाचक वाक्य में क्या है? जिन वाक्यों में एक क्रिया के दूसरी क्रिया पर निर्भर होने का बोध हो, जिन वाक्यों में एक क्रिया के दूसरी क्रिया पर निर्भर होने का बोध हो, उन्हें संकेतवाचक वाक्य कहा जाता है। जैसे तुम आओगे तो मुझे खुशी होगी, वर्षा होती तो फ़सल भी होती। तो ये क्या हो गया? संकेतवाचक वाक्य के उदाहरण हो गए। नेक्स्ट है, रचना के आधार पर वाक्य के भेद। अभी हमने क्या पढ़े थे? अर्थ की दृष्टि से वाक्य के भेद। अब है रचना के आधार पर वाक्य के भेद। रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद हैं? तीन भेद हैं। सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य। अब साधारण वाक्य देखिए। मीरा आ गई, सोमेश बाज़ार जा रहा है। उपयुक्त वाक्यों में केवल एक एक मुख्य क्रिया का प्रयोग हुआ है। पहले वाक्य में आ गई और दूसरे में जा रहा है। ये दोनों सरल या साधारण वाक्य हैं। ये दोनों क्या है? सरल और साधारण वाक्य, सरल या साधारण वाक्य। जिस वाक्य में एक मुख्य क्रिया तथा एक उद्देश्य करता हो, उसे सरल वाक्य कहते हैं। अब है संयुक्त वाक्य।
वह सुबह गया और शाम को वापस आ गया। उसने बेईमानी की, इसलिए नौकरी से निकाल दिया गया। उसने बेईमानी की, इसलिए नौकरी से निकाल दिया गया। उपयुक्त वाक्यों में दो दो स्वतंत्र उपवाक्य समानाधिकरण समुच्चय बोधक से जुड़े हैं। ये दोनों संयुक्त वाक्य के उदाहरण हैं। जिन वाक्य, जिस वाक्य में दो या दो से अधिक स्वतंत्र उपवाक्य, दो या दो से अधिक स्वतंत्र उपवाक्य समानाधिकरण समुच्चय बोधकों से जुड़े हों, उन्हें संयुक्त वाक्य कहा जाता है। उन्हें क्या कहा जाता है? संयुक्त वाक्य कहा जाता है। अब है मिश्र वाक्य। नंबर तीन, मिश्र वाक्य देखिए। यह वही लड़की है जिसने कल नृत्य किया था। अध्यापिका, अध्यापक जी ने बताया कि कल विद्यालय में अवकाश रहेगा। जब आपका फ़ोन आया, मैं पूजा कर रहा था। उपयुक्त तीनों वाक्यों में दो दो उपवाक्य हैं। तीनों वाक्यों में दो दो उपवाक्य हैं। प्रत्येक पंक्ति में दो उपवाक्यों में एक उपवाक्य स्वतंत्र प्रधान है और दूसरा स्वतंत्र उपवाक्य पर आश्रित। आश्रित उपवाक्य। दोनों उपवाक्य व्यधिकरण समुच्चय बोधकों समुच्चय बोधक कौन से? जैसे जिससे, की, जब की, जब से जुड़े हैं। तो इनमें क्या लगा हुआ है? किसी में जिससे लगा हुआ, किसी में की लिखा हुआ, ठीक है? और जब तो ये क्या है? मिश्रित वाक्य है। तो ये तीनों क्या है? मिश्र उपवाक्य है। प्रधान उपवाक्य और आश्रित उपवाक्य। दादी जी ने कहा प्रधान उपवाक्य तो आश्रित उपवाक्य क्या हो गया? मैं आज कहानी सुनाऊँगी, मैं नहीं आऊँ, जाऊँगा। तो आश्रित उपवाक्य क्या हो गया? क्योंकि मैं बीमार हूँ। मिश्र वाक्य में सभी उपवाक्य व्यधिकरण योजकों से जुड़े होते हैं, रहते हैं। इसलिए क्योंकि इस कारण, चूँकि, यद्यपि, तथापि, यदि तो, अर्थात मानो, जब, यहाँ तक कि, जिससे आदि व्यधिकरण योजक कहते हैं। जिन वाक्यों में एक स्वतंत्र उपवाक्य हो तथा शेष वाक्य गौण या आश्रित, उन्हें मिश्र वाक्य कहते हैं। अब है आपका उपवाक्य। सरल या साधारण वाक्य में एक ही वाक्य होता है। मिश्र या मिश्र तथा संयुक्त वाक्य में एक से अधिक वाक्य प्राय किसी न किसी योजक से जुड़े होते हैं। सरल या साधारण वाक्य में एक ही वाक्य होता है। मिश्र तथा संयुक्त वाक्य में एक से अधिक वाक्य प्राय किसी न किसी योजक से जुड़े होते हैं। जुड़ने पर ये सभी वाक्य वाक्य कहलाते हैं, परंतु अलग अलग रहने पर उपवाक्य, ठीक है, जब ये अलग अलग रहते हैं तो रहने पर क्या कहलाते हैं? ये उपवाक्य कहलाते हैं। जैसे अध्यापक जी ने हमें बताया कि कल विद्यालय में अवकाश रहेगा क्योंकि कल महावीर जयंती है, क्योंकि कल महावीर जयंती है। इस वाक्य में तीन वाक्य मिले हैं। अध्यापक जी ने हमें बताया, तो अध्यापक जी ने हमें बताया, ये क्या हो गया? उपवाक्य। कल विद्यालय में अवकाश रहेगा, ये क्या है? उपवाक्य। कल महावीर जयंती है, तो ये क्या हो गया? उपवाक्य।
तो इन वाक्यों में बीच में की तथा क्योंकि योजकों का उपयोग, प्रयोग किया गया है। जैसे यहाँ पे लिखा है, अध्यापक जी ने हमें बताया कि कल विद्यालय में अवकाश रहेगा। क्योंकि तो क्योंकि आ गया ना तो प्रयोग योजकों का प्रयोग किया गया। तीनों वाक्य जब जुड़ जाते हैं तो उनको समूह वाक्य कहा जाएगा। पर यदि इन तीनों को अलग अलग दर्शाएँ, पर ये जो एग्जाम्पल ऊपर दिया गया है तो यदि इन तीनों को अलग अलग दर्शाएँ तो ये तीनों वाक्य नहीं, उपवाक्य हैं। तो यहाँ पे एक बार रिपीट करेंगे। भावों और विचारों को प्रकट करने वाले व्यवस्थित शब्द, भावों और विचारों को प्रकट करने वाले व्यवस्थित शब्द समूह को वाक्य कहते हैं। वाक्य के अंग, वाक्य के दो अंग होते हैं, उद्देश्य और विधेय। अब है वाक्य के भेद। वाक्य के दो दृष्टियों से भेद किए जाते हैं, एक अर्थ की दृष्टि से और दूसरा रचना की दृष्टि से। ठीक है तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर यहीं पे खत्म होता है। थैंक यू. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।